हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके चैनल SCCESS POINT AGRA में। आज हम आपके लिए लेके आए हैं CHILD PSYCHOLOGY। CHILD PSYCHOLOGY आधुनिक विश्व की प्रगति का मुख्य कारण ज्ञान का विकास है। ज्ञान की अनेक शाखाएँ हैं जिनका संबंध जीवन के किसी न किसी पक्ष से है। ज्ञान की प्रत्येक शाखा के क्षेत्र में अनेक खोजें व अन्वेषण हुए, जिनके परिणाम स्वरूप ज्ञान की विभिन्न शाखाओं का अपूर्व विकास हुआ। मनोविज्ञान भी ज्ञान की एक महत्वपूर्ण शाखा है। मनोविज्ञान में मानव अनुभव तथा व्यवहार का मुख्य रूप से अध्ययन किया जाता है। अर्थात बाल मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा है जिसमें बालक के शारीरिक, मानसिक तथा रुचि संबंधी विकास का अध्ययन विस्तार से किया जाता है। इस बात को अंडरलाइन कर लीजिए आप। बाल मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा है जिसमें बालक के शारीरिक, कौमा मानसिक तथा रुचि संबंधी विकास का अध्ययन विस्तार से किया जाता है। इसको आप बिल्कुल अंडरलाइन कर लीजिए ध्यान से। इसी कड़ी में आगे बढ़ते हैं। मनोविज्ञान में मानव का शैशवाकाल से प्रौढ़ावस्था तक अध्ययन किया जाता है। ये प्रश्न टेट के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। परंतु बाल मनोविज्ञान में शैशवाकाल तथा बाल्यकाल का विशेष रूप से अध्ययन किया जाता है। आप ये ध्यान रखें कि इसमें हमें सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण ध्यान देने के लिए कहा गया है कि शैशवाकाल से प्रौढ़ावस्था तक अध्ययन किया जाता है, इस बात का ध्यान रखेंगे। और दूसरी चीज़ कहा गया है बाल मनोविज्ञान और शैशवकाल तथा बाल्यकाल का विशेष रूप से अध्ययन किया जाता है। यानी ये दोनों बातों पे आप अगर थोड़ा सा ध्यान दें तो अगर इस लाइन को ढंग से अच्छे से आप तैयार करें तो CHILD PSYCHOLOGY को समझना आपके लिए आसान होगा। चलिए इसी कड़ी में अब हम आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं कि इसमें आपको क्या क्या बताया गया है। एक, देखिए, एक समय था जब बालकों की अपेक्षा प्रौढ़ व तरुण व्यक्तियों को विशेष महत्व दिया जाता था, परंतु कुछ काल के पश्चात मनोवैज्ञानिकों ने यह अनुभव किया कि संपूर्ण मानव जीवन में शैशव, बाल्य तथा किशोर काल का भी अपना विशेष महत्व है। यदि व्यक्ति की इस काल की उपेक्षा की जाती है तो व्यक्ति का समुचित विकास ठीक प्रकार से नहीं हो पाता। बालक भविष्य में जो कुछ भी प्रगति करता है वह इस काल में हुए समुचित विकास के आधार पर ही करता है।
अर्थात इसको दूसरे शब्दों में समझ सकते हैं, इस काल में ही व्यक्ति के विकास की नींव रखी जाती है, अतः इस काल की उपेक्षा नहीं की जानी चाहिए। यानी हम इस काल में किसी भी कार्य की उपेक्षा नहीं कर सकते। अच्छा, यानी कि इसमें एक विशेष बात ये कही गई है कि अगर हम विकास करना चाहते हैं तो हम केवल प्रौढ़ या थर, जो है युवावस्था को ही अध्ययन रख के करें तो सही नहीं है। उसमें हमें मनुष्य के जीवन की सारी अवस्थाओं का अध्ययन करना होगा, क्योंकि बाल्यावस्था, शैशवावस्था, प्रौढ़ावस्था, युवावस्था, ये सारी अवस्थाएँ जीवन की अवस्थाएँ हैं जिनके बारे में हमें विस्तार से अध्ययन करना ही होगा। CHILD PSYCHOLOGY को समझने के लिए हमारा सबसे इम्पोर्टेंट बात होता है कि बाल विकास समझना चाहते हैं तो बाल विकास समझने के लिए बच्चे की मानसिक, शारीरिक तथा सार, सारी अवस्थाओं का अध्ययन करना होगा, तभी हम इस चीज़ों को अच्छे से समझ सकते हैं। इसी के साथ मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ कि अगर आप बाल मनोविज्ञान पढ़ रहे हैं तो इसके सभी शब्दों को जो भी इस वीडियो में दिखाए जा रहे हैं साथ ही साथ लिखते जाइए, क्योंकि अगर आप लिखेंगे तो लिखने से आपको ये वर्ड सारे कंठस्थ हो जाएंगे और ये जो परिभाषाएं हमने इसमें डाली हैं वो एज it is ऐसे ही आ जाती हैं कि क्या ये मनोविज्ञान की शैशवावस्था, बाल्यावस्था तथा किशोर काल का भी विशेष महत्व है। तो इसमें कभी-कभी कन्फ्यूजन हो जाता है, तो ये कन्फ्यूजन आपको नहीं रहेगा। अच्छा, इसमें मैं एक चीज़ और बता दूं, अभी जो एम एड के एग्ज़ाम शुरू होने वाले हैं उनके लिए ये जो है चैप्टर है बहुत महत्वपूर्ण है। आ, इसका फोर्थ सेमेस्टर के लिए इसमें एक चैप्टर बनता है, जैसे एक सेकंड, सेकंड पेपर जो होता है उसमें जो होता है बाल मनोविज्ञान, उसमें ये पूरा का पूरा एज it is आने वाला है, पिछले सालों के पेपरों में भी देखा गया है। चलिए अब इसी कड़ी में आगे बढ़ते हैं। बाल मनोविज्ञान का इतिहास बहुत प्राचीन है। 19वीं सदी के मनोवैज्ञानिक बाल विकास के अध्ययन को विशेष महत्व नहीं देते थे, परंतु यह सत्य है कि प्राचीन काल के दार्शनिक बाल्यावस्था को विशेष महत्व देते थे। जैसे प्लूटो, प्लूटो ने क्या कहा, बाल्यकाल के समुचित प्रशिक्षण का प्रभाव आगे चलकर उसकी व्यावसायिक दक्षताओं पर उत्तम पड़ता है। यानी कि प्लूटो कहते हैं कि बाल्यकाल के समुचित प्रशिक्षण का प्रभाव आगे चलकर व्यावसायिक दक्षताओं पर उत्तम पड़ता है, ये उन्होंने कहा। अठारहवीं शताब्दी के एक दार्शनिक थे पेस्टोलॉजी और रूसो, लॉक, इन्होंने कुछ अध्ययन किया है बालकाल पर, जिनके बारे में हम आगे इसमें वीडियो में पढ़ने वाले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम, ठीक है ना। अब इसका जो अगला पार्ट आएगा इस वीडियो में वो होगा meaning, meaning ऑफ साइकोलॉजी। अक्सर करके ये प्रश्न जरूर पूछा जाता है, meaning ऑफ साइकोलॉजी यानी कि बाल मनोविज्ञान का अर्थ, यानी कि आप इसको ऐसे लिख सकते हैं meaning ऑफ CHILD PSYCHOLOGY, ठीक है ना। तो ये जो हमारा पार्ट है ये बहुत ही छोटा सा है और इसको ध्यान से समझेंगे तो एक बार में ही समझ में आ जाएगा। देखिए, तो बाल मनोविज्ञान का जो अर्थ है वो दो शब्दों से मिलकर बना है। सबसे पहला शब्द है इसमें बालक यानी कि बाल, जिसे हम चाइल्ड कहते हैं, तथा दूसरा शब्द है मनोविज्ञान यानी कि साइकोलॉजी। तो बाल मनोविज्ञान के अर्थ को ठीक प्रकार से समझने के लिए बाल मनोविज्ञान के अर्थ पर आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा। कैसे ध्यान देना होगा? देखिए, यानी बालक और मनोविज्ञान, इन दोनों चीज़ों को आपको अलग-अलग समझना होगा। यानी कि बालक क्या है और बालक के रूप में मनोविज्ञान को हम किस तरीके से देखते हैं, ठीक है ना। तो हम लोग इस चीज़ों को दोनों को ध्यान से समझते हैं। तो इसमें पहला पार्ट हम लेते हैं नंबर वन, बालक का अर्थ। तो देखिए, बालक के अर्थ को देखते हैं। प्राय बालक का अर्थ जन्म से लेकर बाल्यावस्था तक लगाया जाता है, परंतु बाल मनोविज्ञान में बालक शब्द का अर्थ गर्भाधान से लेकर किशोरावस्था तक के से लगाया जाता है। संक्षेप में युवा तथा प्रौढ़ या परिपक्वता से पूर्व की अवस्था का प्राणी बालक माना जाता है। अर्थात इसको आप ऐसे समझ लीजिए कि बालक का अर्थ जन्म से लेकर बाल्यावस्था तक, परंतु बाल मनोविज्ञान में बालक शब्द का अर्थ गर्भाधान से, यानी कि बच्चा जब से गर्भ धारण करता है तब से और किशोरावस्था तक, इस अवस्था तक लगाया जाता है। इस बात को अंडरलाइन कर लीजिए कि बाल मनोविज्ञान में बालक का अर्थ गर्भाधान से लेकर किशोरावस्था तक लगाया जाता है, ठीक है। दूसरा आप आते हैं बाल मनोविज्ञान का अर्थ। तो बाल मनोविज्ञान के अर्थ पर हम जब जाएंगे तो आप इसमें समझेंगे मनोविज्ञान को अंग्रेजी भाषा में साइकोलॉजी कहते हैं और आंग्ल भाषा में साइकोलॉजी शब्द की उत्पत्ति यूनानी भाषा के दो शब्दों से मिलकर बनी है, साइको तथा लोगस। साइको का अर्थ होता है आत्मा, अर्थात लोगस का अर्थ है विज्ञान। देखिए, साइको का अर्थ तो आत्मा और लोगस का अर्थ है यहाँ पर आत्मा। तो इन दोनों को जब हम मिलकर बनाते हैं, सॉरी, साइको का अर्थ है यहाँ पे आत्मा और लोगस का अर्थ है विज्ञान। तो इस शब्द को हम जब पढ़ते हैं तो मनोविज्ञान, ठीक है ना, यानी आत्मा का विज्ञान। मनोविज्ञान को किसका? आत्मा का विज्ञान कहा गया।
ठीक है, पर्याप्त काल तथा मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान के रूप में माना गया। कुछ समय पश्चात मनोविज्ञान मस्तिष्क का विज्ञान माना गया, बाद में चेतना के विज्ञान के रूप में जाना गया और 20वीं सदी तक आते आते इसे व्यवहार का विज्ञान स्वीकार कर लिया गया। स्किनर ने कहा, क्या कहा इसके बारे में? मनोविज्ञान व्यवहार और अनुभव का विज्ञान है। देखिए, स्किनर ने सबसे महत्वपूर्ण परिभाषा दी इसकी, क्या दी कि जो मनोविज्ञान है वो व्यवहार और अनुभव का विज्ञान है। एक और थे कालसनिक, जिन्होंने कहा मनोविज्ञान मानव व्यवहार का विज्ञान है। ठीक है ना। तो इन सब लोगों के बारे में हम जब डिटेल में पढ़ते हैं तो हमें सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। बालक तथा मनोविज्ञान का अलग-अलग अर्थ समझने के पश्चात हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि बालक का जो मनोविज्ञान है वो गर्भावस्था से लेकर किशोरावस्था तक विकसित हो रहे ज्ञान, शारीरिक विकास तथा मानसिक विकास का अध्ययन किया जाता है। इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, बाल मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा है जो बालकों के शारीरिक विकास तथा मानसिक विकास का अध्ययन गर्भावस्था से लेकर किशोरावस्था तक करती है। बालक की विभिन्न अवस्थाओं का अध्ययन करने के कारण इस विज्ञान को बाल मनोविज्ञान या विकासात्मक मनोविज्ञान भी कहा जाता है। अर्थात हम अगर इसमें पढ़ रहे हैं तो ये समझ लीजिए कि बाल मनोविज्ञान को हम लोग बालक के भ्रूण अवस्था से लेकर किशोरावस्था तक होने वाले शारीरिक, मानसिक तथा उनके आ, सामाजिक परिवर्तन को जो अध्ययन करते हैं उसको हम लोग बाल मनोविज्ञान की श्रेणी में रखते हैं। तो ये जो बाल मनोविज्ञान आज हमने सीखा, ठीक है, इसके संबंध में बहुत सारे जो हमारे मनोवैज्ञानिक हुए हैं जिन्होंने अलग-अलग डेफिनेशन दी है, जो अलग-अलग एग्जामों में कोट करके पूछी जाती हैं, ठीक है, उन डेफिनेशन को अब हम समझने वाले हैं। जैसे इसमें आपके जेम्स ड्राइवर थे, आइजनेक थे, क्रो एंड क्रो थे, जे एस रॉस थे, हरलॉक थे, तो यानी इन लोगों ने इसके संबंध में क्या-क्या परिभाषाएँ दी हैं। तो ये सारी जो परिभाषाएँ हैं अलग-अलग हमें कोट करनी है, क्योंकि अगर हम इनको सारी डेफिनेशंस को अलग-अलग कोट करते हैं तो ये समझ लीजिए कि ये हमारे लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न बन जाएगा। क्योंकि अगर आप चाहे डिस्क्रिप्टिव पेपर लिख रहे हो या फिर आपका ऑब्जेक्टिव पेपर हो, उसमें ये डेफिनेशन कोट जरूर की जाती हैं। लेकिन अब ये वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसीलिए हम इनकी जो डेफिनेशन है और इसका जो इस चैप्टर का जो अगला पार्ट है नेक्स्ट वीडियो में ला रहे हैं। तो प्लीज़ अपना कमेंट करके हमें व्यूज ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी और वीडियो में आपको और क्या रिक्वायरमेंट है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।